तो हे गाइस, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि भाई copyright strike बेसिकली जो है ना हमारे और आपके चैनल जो कि YouTube गुरुजी चैनल है, इस पे जो है ना एक copyright strike आ चुका है। मैं अभी तुरंत आपको दिखाता हूँ अपना डेस्कटॉप। यहाँ पे जैसे मेरे पीछे देख सकते हो दोस्तों कि यहाँ पे जो है ना एक एक्टिव copyright strike है, जहाँ मैंने कुछ ही दिन पहले अपने कम्युनिटी पोस्ट में डाला था। तो यही चीज़ है दोस्तों। और इस वीडियो में अगर आप पूरा देखोगे तो आपको पता चलेगा कि ऐसी छोटी गलती आपको बिल्कुल नहीं करनी है जैसे मैंने गलती की, ताकि आपको कभी स्ट्राइक ना मिले। तो बेसिकली भाई स्ट्राइक आप लोगों को पता होगा कि भाई स्ट्राइक बहुत गंदा चीज़ होता है। अगर तीन स्ट्राइक किसी चैनल पे पड़ता है तो चैनल परमानेंटली डिलीट कर दिया जाता है। और हमारे पास ऑलरेडी आ चुका है फर्स्ट स्ट्राइक, जो कि आप लोगों ने देखा होगा, रेगुलर सब्सक्राइबर हो तो भाई कितना ओरिजिनल कंटेंट, कितना क्लीन कंटेंट यहाँ रहता है, तब पर भी स्ट्राइक लगा है तो मतलब कुछ ऐसी बात है जो कि यूट्यूब पे आजकल कोई नहीं बता रहा है। ओके, और मैंने इसके बारे में भी सर्च किया तो यूट्यूब पे कोई नहीं बता रहा है भाई। टेक्निकल इसरार हो जाए, योगी हो जाए, या फिर अक्ष वर्मा हो जाए, एक एस दूसरा हो जाए, मतलब कोई भी ले लो। मैंने तो इसके बारे में सर्च किया, कहीं भी इसके बारे में नहीं बताया। तो मेरा रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो पूरा देखो, मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर कि कैसे इस कॉपीराइट से बचा जाए, कैसे इस कॉपीराइट को हटाया जाए, क्या स्टेप्स हम ले सकते हैं और मैं क्या स्टेप्स इस चैनल पे लेने वाला हूं अभी इस कॉपीराइट से। तो वीडियो को आगे शुरू करते हैं। मैं फटाफट आपको पूरी तरह से पूरा बात यहाँ पे बताता हूं दोस्तों, बस मेरे साथ वीडियो में बने रहो दोस्तों और मुझे सपोर्ट करो, क्योंकि मैं यहाँ पे जो है ना आप लोगों के लिए बहुत सारी चीज लेके आने वाला हूँ। यहाँ पे जैसे देख सकते हो कि यहाँ पे लिखा है active copyright strike one of three, यानी फर्स्ट स्ट्राइक मिला है। अगर हम इस पे क्लिक करते हैं तो अब आ जाता है copyright strike वाला ऑप्शन। तब यहां पे दिखा रहा है देखो copyright strike. तो पहले मैं दोस्तों बता देना चाहता हूं कि मुझे मिला कैसे है। तो बेसिकली देखो, आपने अगर देखा होगा मेरे चैनल पे मैंने कुछ फ्री सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने का तरीका बताया था जो कि लाइसेंस सॉफ्टवेयर है। हाँ दोस्तों, तो फर्स्ट रीजन की अगर आपने अभी तक अपने चैनल पे अगर कभी भी जो कोई लाइसेंस सॉफ्टवेयर का फ्री वर्जन अगर डाउनलोड करने का, हैक करने का दिखा रहा है तो मत करो। वही रीजन की वजह से जो है ना मुझे copyright strike मिला। वीडियो पे अच्छे खासे व्यू आ रहे थे, बट अगेन स्ट्राइक मिला है। अब दिखा देता हूं मुझे स्ट्राइक किसने दिया है। जैसा कि यहां पे नीचे आप देख पाओगे दोस्तों कि यहां पे Filmora की तरफ से आया है और वीडियो ऑलरेडी टेक डाउन किया जा चुका है। तो बेसिकली Filmora का मैंने Filmora का जो लेटेस्ट टेन है एक्स वर्जन जो है ना उसके ऊपर मैंने जो है ना copyright strike वाली वीडियो, मतलब डाउनलोड कैसे करते हैं, फ्री के कैसे यूज करते हैं, उसके ऊपर वीडियो बनाई थी, तो उसके लिए मुझे कॉपीराइट मिला है तो Filmora की तरफ से। अब एक्शन में देखते हैं कि क्या-क्या एक्शन है। I hope आप मुझे देख पा रहे हो। मैं चलता हूं ऊपर, यहां पे देख सकते हो कि दो ऑप्शन है। यहां पे मैं कांटेक्ट कर सकता हूं क्लेमेंट को या फिर सबमिट फॉर काउंटर नोटिफिकेशन कर सकता हूं। तो मैंने ऑलरेडी कॉन्टैक्ट कर दिया है, तीन चार दिन पहले मुझे मिला है फिफ्टीन दिसंबर को, और ये रहेगा फिफ्टींथ मार्च तक मेरे तक एक्टिव रहेगा अगर ये रिमूव नहीं किया जाता है।
तो वैसे मैं Filmora से बात कर रहा हूँ और देखते हैं उसकी टीम की तरफ से क्या रिक्वेस्ट, बट अगेन मैंने जो किया है वो गलत है, अब जाके पता चला, क्योंकि इसके ऊपर कोई वीडियो ही नहीं थी ना भाई, पूरे यूट्यूब में, पूरे इंडिया में कहीं किसी ने नहीं बनाया, तो मैंने भी गलती कर ली। बट अब मुझे समझ में आया, इसलिए मैंने बोला कि आप भाई देखो मेरे चैनल को देखोगे तो बहुत सारे ऐसे चीज़ें आपको यहाँ पे पता करेगी जो कि दूसरे चैनल पर बिल्कुल नहीं मिलेगी। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है ना हमें एक जो है ना एक क्लास अटेंड करना पड़ेगा, कॉपीराइट स्कूल होता है, तो इसको अटेंड करने के बाद में एक कॉपीराइट का जो भी है सोल्यूशन आएगा। तो अब करते हैं, क्या करेंगे तो आप देखते हैं, आप नेक्स्ट स्टेप यहाँ पे क्या करेंगे। आप पहले मैं यहाँ बता देना चाहता हूँ, यहाँ पे देखो लिख के आ रहा है if you get three copyright strike delete कर दिया जाएगा चैनल, ब्ला ब्ला। नोटिफिकेशन यहाँ पे पूरी तरह से पढ़ सकते हो। और यहाँ पे आता है कॉपीराइट स्कूल, तो हम क्लिक करते हैं कॉपीराइट स्कूल पे। अब जैसे ही कॉपीराइट स्कूल पे क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पे जो है ना हमारे पास बहुत सारे क्वेश्चंस आ जाता है और एक वीडियो चलता है। तो ये वीडियो मैंने देख लिया, अब मैं आपको सिंपल तरीके से आपसे समझा देता हूं कि भाई वीडियो में क्या है। एक्चुअली वीडियो में आपको समझाया जाता है कि अगर आप किसी का वीडियो डायरेक्टली किसी और का परफॉर्मेंस अगर आप कैप्चर करके यूट्यूब पे डालते हैं तो वो इलीगल है, और अगर किसी जगह पे वो टेलीकास्ट हो रहा है उसका भी रिकॉर्ड करके अगर अपने चैनल पे डालते हैं तो वो भी इलीगल है। अगर वीडियो नहीं डालते हो, किसी का ऑडियो भी लेकर के डालते हो, अगर उनके परमिशन भी आपके पास है तब पर भी वो इलीगल है, और ये सभी copyright strike के अंदर में आता है। इसके जगह पे आप क्या कर सकते हो, अपने ओन कंटेंट क्रिएट कर सकते हो। बट अगेन दोस्तों इसमें यह भी बताया गया कि एक फेयर यूसेज पॉलिसी है। अगेन दोस्तों फेयर यूसेज पॉलिसी बहुत ही बड़ा है, बट मैं, मैं आपको सेपरेट वीडियो में बना करके एग्जैक्टली बताऊंगा फेयर यूसेज पॉलिसी क्या होता है। बट इन शॉर्ट बोले तो अगर आप कोई भी क्लिप्स को अगर जो है ना रिव्यू और क्रिटिक्स के पर्पस में यूज करते हो तो उस पर कॉपीराइट का काउंटर नोटिफिकेशन मतलब कॉपीराइट नहीं पड़ेगा। बट अगेन कॉम्प्लिकेटेड चीजें मैं बड़ी दूसरी वीडियो में बताऊंगा, ये वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी। तो अब हमें यहाँ पे कुछ सवालों का जवाब देना पड़ेगा दोस्तों, जैसे कि देख सकते हो फर्स्ट क्वेश्चन है, If content is available on the internet, it's the public and domain, therefore okay to upload to your YouTube. False. तो ये गलत है दोस्तों, कुछ भी इंटरनेट पे अवेलेबल है वहां से निकाल के आप नहीं कर सकते हो। नेक्स्ट आता है, in order to determine whether specific copyrighted content is authorized to be used on YouTube, you should upload it to your account and wait for content ID system to block an unauthorized content. False. ये भी नहीं करना है दोस्तों हमें। If you misuse YouTube's counter notification process, तो हमारा जो है ना क्या होता है, चैनल टर्मिनेट हो सकता है और एक लीगल केस यानी कोर्ट लॉ की तरफ से जो है केस हमारे ऊपर आ सकता है। तो ऑल ऑफ the above रहेगा। लास्ट क्वेश्चन आ जाता था, if your if I intentionally file a false notification of alleged copyright infringement against a YouTube video just for a fun or to cause trouble, I could be found liable for any damage or cost. यानी अगर आप false क्लेमेंट मतलब काउंटर नोटिफिकेशन करते हो तो उसके लिए आपको जो है ना जो भी उनका फाइनेंशियली लॉस होगा वो आपको भरना पड़ेगा। तो ये चार क्वेश्चन है दोस्तों। पहला वाला है if it contains available on internet, उसको बिल्कुल नहीं डालना है। In order to determine whether specific copyright content is authorised to be used, मतलब आपको जो है ना बिल्कुल ओन ही करना है, ओन काम करना है। तो ये सभी चीजें इस वीडियो में बताया, आई एम श्योर कि बहुत ही इंफॉर्मेटिव रहेगी आप दोस्तों। अब देखो ये वाला जो है यहाँ पे हमें जो है ना चेक आंसर दिया रहा था, हम अब इस पे क्लिक करते हैं चेक आंसर। तो जैसे चेक आंसर पे क्लिक करते हैं यहाँ पे जो है ना थोड़ी देर में हमें जो है ना इसका रिजल्ट आ जाएगा। देख सकते हो दोस्तों सभी जो है ना करेक्ट है, जितना भी करेक्ट देख सकते हो सभी। फर्स्ट वाला क्वेश्चन में दिया करेक्ट आ गया, यहाँ भी करेक्ट आ गया, यहाँ भी करेक्ट आ गया, यहाँ भी करेक्ट आ गया। अब हम करेंगे इसको डन। तो जैसे ही डन करेंगे दोस्तों अब जो है ना हमारा स्कूल कंप्लीट हो गया है और यहाँ पे जो है ना फिफ्टींथ मार्च सॉरी फिफ्टींथ मार्च को एक कॉपीराइट जो है ना खत्म हो जाएगा। बट इसके अलावा मैंने जो यहाँ पे दो एक्शंस लिया है, बेसिकली मैंने जो कांटेक्ट किया, मैं ईमेल उनका नहीं दिखा सकता हूँ अगेन पॉलिसी के हिसाब से। तो जब यूट्यूब Filmora टीम को जब मैंने कांटेक्ट किया, देखते हैं उनसे बात करके क्या होता है। Again I will keep you posted. तो दोस्तों आपको मेक श्योर करना है कि ये सभी स्टेप फॉलो करना है और ऐसे गलती बिल्कुल नहीं करना, आपका चैनल खतरे में पड़ सकता है। I am sure कि आपको ये वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव रही होगी। और दोस्तों मुझे प्लीज़ सपोर्ट करो, शायद अगर दूसरे और copyright strike आती है, क्योंकि मैंने आप लोगों की मदद करने के लिए वीडियो बनाया था और फ्यूचर में भी अगर कोई गलती से ऐसे वीडियो बन जाती है जिसके बारे में इंफॉर्मेशन यूट्यूब पर अवेलेबल नहीं है, तो अगर चैनल टर्मिनेट होता है तो मेरा दूसरे चैनल का लिंक जो है ना डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप प्लीज़ जाकर के वहाँ पर भी सब्सक्राइब करके रखो, क्योंकि अगर इसमें कुछ प्रॉब्लम होता है मैं वहाँ से आपको मदद कर पाऊंगा। और दोस्तों हमारे चैनल पे जो बहुत सारे गिव अवेज चल रहे हैं दोस्तों दोनों चैनल पे, अगर अभी तक पार्टिसिपेट नहीं किया तो जाओ भाई तुरंत पार्टिसिपेट करो और वीडियो को तुरंत लाइक कर दो, शेयर कर दो सभी लोगों के साथ में, क्योंकि सभी लोगों को पता चले दोस्तों। That's it for today. Channel पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लो दोस्तों। मैं मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए चैनल के साथ बने रहो, लाइक करो, शेयर करो, वीडियो को सब्सक्राइब करो। बड़ा बनाते हैं फैमिली, हर किसी को प्रमोशन सपोर्ट यहाँ पे मिलेगा और गिव अवे बहुत सारे दोस्तों आएंगे। तो नथिंग टू वरी, एक copyright strike आने से कुछ प्रॉब्लम नहीं होता, I know मैं मैनेज कर लूंगा। और आप लोगों का प्यार जो मेरे साथ है तो डेफिनेटली यार हम लोग जो है ना बड़ा फैमिली यहाँ पे बन के दिखाएंगे। वन मिलियन की फैमिली बहुत ही जल्द बनेंगे दोस्तों। Tata, bye bye, take care.